Hello guys, welcome to AVVS classes powered by Sharma Ji Education. So the question statement is the time period of satellite of Earth is 5 hours. If the separation between the Earth and satellite is increased to 4 times the previous value, the new time period will become. Question ये बोल रहा है कि अगर किसी अर्थ के satellite का टाइम पीरियड पाँच घंटा हो और उसके बीच की जो दूरी है, separation between the earth and satellite, इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है या सेपरेशन है उसको चार गुना कर दिया जाए तो नया जो टाइम पीरियड होगा वो कितना होगा। ठीक है, तो four options are here, ten hours, eighty hours, forty hours या फिर twenty hours. Let's see how to solve this question. तो कौन सा लॉ इसमें यूज़ करेंगे? सबसे पहले हमें तो लॉज ऑफ प्लेनेटरी मोशन अगर पता है, लॉज ऑफ प्लेनेटरी मोशन जो कि किसने दिए थे, केपलर ने दिए थे, तो इनको हम कहते हैं Kepler's law of planetary motion. तो थर्ड लॉ की बात हम करेंगे, थर्ड लॉ। तो थर्ड लॉ क्या बताता है? तो वो बताता है हमें आ, कि जो टाइम पीरियड का स्क्वायर होता है वो सेमी मेजर एक्सिस के क्यूब के प्रोपोर्शनल होता है। अब ये जो टाइम पीरियड है, ये सेमी मेजर एक्सिस है, ये होता क्या है? तो टाइम पीरियड मैं बता दूं यहाँ पे, किसी भी एक साइकिल को कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है उसे हम टाइम पीरियड कहते हैं। जैसे अभी यहाँ पर satellite की बात हो रही है तो ये अर्थ है और इस अर्थ के चारों ओर ये इसका ऑर्बिट है, ठीक है, ये अर्थ का ऑर्बिट है। इसका जो satellite है, ये satellite जितना टाइम यहाँ से स्टार्ट किया सपोज और यहाँ तक जितने टाइम में पहुँचेगा, इसी पॉइंट तक जितने टाइम में वो पहुँच जाएगा वो इसका एक क्या होगा, टाइम पीरियड होगा। तो हर एक satellite, हर एक प्लेनेट और हर किसी का भी जो मोशन करता है या जो एस एच एम करता है उसका टाइम पीरियड क्या होता है, फिक्स होता है, ठीक है। तो इस satellite का जो टाइम पीरियड गिवन है वो कितना है, फाइव आवर्स है। अब डिस्टेंस अगर बढ़ा दी जाए तो डिस्टेंस का मैटर क्या है यहाँ पे, तो देखिए ये जो एक्सिस है इस एक्सिस को बोलते हैं मेजर एक्सिस और इस वाले एक्सिस को बोलते हैं माइनर एक्सिस, ठीक है। और यहाँ पर मैंने बोला था सेमी मेजर एक्सिस, ये क्या था, semi major axis, semi major axis. तो सेमी मेजर एक्सिस का मतलब क्या होता है, यहाँ से जो सेमी का मतलब हो गया आधा, तो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है इसको हम बोलेंगे सेमी मेजर एक्सिस, और यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है इसको हम क्या बोलेंगे, सेमी माइनर एक्सिस, ठीक है। तो क्लियर हो गया, semi major axis and semi minor axis में कोई डिफरेंस क्या है ये क्लियर हो गया होगा। तो सेमी मेजर एक्सिस हमें लेना है, तो ये हम टाइम पीरियड अगर निकालेंगे तो हम यहाँ पे यहाँ पे लिख सकते हैं कि पहले जो इनिशियल टाइम पीरियड था इसका वो कितना था, T one is equal to दिया है फाइव आवर्स, कितना दिया है, five hours, okay. T two अपने को फाइंड करना है कि टी टू क्या होगा, जबकि यहाँ पर दिया है ए टू जो सेकंड इसका जो सेमी मेजर एक्सिस होगा वो चार गुना कर दिया गया है पहले वाले का। तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे T one square upon T two square is equal to कितना हो जाएगा, A one upon A two की होल पावर थ्री, ठीक है, ये हो जाएगा। अभी यहाँ पे हमें वैल्यू पुट करनी है, तो टी वन की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, तो चेक कर लीजिए कितना है यहाँ पे। तो अभी हम बाद में पुट करेंगे, पहले हम यहाँ पे T one upon T two as it is ऐसे ही लिख देते हैं, और ए वन यहाँ पे ए वन रहने देते हैं, ए टू की वैल्यू कितनी है फोर ए वन, ओके। इसकी पावर टू इधर था, स्क्वायर था, तो इसको हम इधर ले आते हैं तो हो जाएगा थ्री बाई टू। तो ए वन से ए वन कैंसिल हो गया। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, T one upon T two is equal to one upon four raise to the power three by two, okay. तो हम इसको लिख सकते हैं T one upon T two is equal to one upon two raise to the power two, ठीक है, इंटू थ्री बाई टू। तो टू से टू कैंसिल हो गया, यानी कि वन अपॉन टू की पावर ये कितना हुआ, थ्री हो गया। इसको हम लिखेंगे क्या, वन बाई एट। तो T one upon T two कितना आ गया, वन बाई एट आ गया। या फिर हम इसको लिख सकते हैं T two is equal to eight T one, और टी वन की वैल्यू जस्ट अभी हमने देखी थी कितनी थी, फाइव आवर्स। तो हम यहाँ पे पुट कर देंगे फाइव, तो ये हो जाएगा eight into five means T two is equal to forty hours. तो इसका मीनिंग ये हो गया कि टाइम पीरियड जो अब होगा satellite का वो कितना होगा, फोर्टी आवर्स होगा, यानी कि उसको अब कितना टाइम लगेगा, चालीस घंटे का समय लगेगा एक साइकिल को कंप्लीट करने में। ओके, तो लेट्स सी कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, तो option three is correct. Hope this answered your question. Thank you.